देखिए इस समय हम बातचीत कर रहे हैं, ये हमारे साथ प्रगतिशील कृषक हैं ब्रह्मादीन जी, और एक ग्राम है महाराज नगर, गन्ना विकास परिषद गुलरिया, जिला लखीमपुर का गांव है। और जिस खेत में देखिए खड़े हैं इसमें मटर है और गन्ना लगाया गया है और गन्ने की ये प्रजाति लग रही है सी ओ जीरो एक सौ अठारह, क्या हम्म, कांटे वाला।
अठारह अठारह जी अठारह। हाँ।
इसमें देखिए मटर की तोड़ाई हो रही है पीछे, क्यों ये पीछे मटर की तोड़ाई हो रही है जो महिलाएं तोड़ रही हैं।
हाँ जी हाँ। हम्म,
और मटर देखिए काफ़ी लगा भी है इसमें, और ये देखिए काफ़ी अच्छा मटर लगा हुआ है, ये काफ़ी अच्छा मटर है।
हाँ।
और तो ब्रह्मादीन जी ये बताइए, मटर का सीजन तो समाप्त हो रहा है, आज है 22 मार्च 2023, तो मटर तो अब तो, लेकिन आपकी मटर तो अभी कच्ची भी है और निकल भी रही है। तो
ये मटर हरी है ताज़ी है इसे आप मतलब नवरात्रि में इसे लेट में इसकी रेट अच्छी मिलती है।
तो आपने जब इसको बोया था तो ये माना था कि नवरात्रि में निकलेगी जाके?
हाँ लगा रहे हैं वो सब अनुमान लग जाते हैं हम लोग सब्ज़ी लगाते हैं।
अच्छा, अनुमान लगाए रहते हो कि सब दिन लग जाएगी।
हाँ हाँ।
अच्छा,
वो लेट में यहाँ रेट बढ़िया मिल जाती है निकलता कम है।
तो अब ये कितना है जो मटर लगाया है आपने?
ये तीन बीघा है।
तीन बीघा।
हाँ।
तो ये गन्ना कब लगाया था आपने?
साथ में।
कितने दिन हो गया गन्ने को?
ये तीन महीना हो गया मटर का तीन महीना हो गया गन्ना।
तो तीन महीना हो गया मटर को, तीन महीना गन्ना को।
हाँ।
तो जब आपने मटर लगाया तो आपको ये पता था कि हमको ये नवरात्रि के आसपास टूटेगी तो हमको रेट ठीक मिलेगा।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो आज आप तुड़ाई कर रहे हैं, तो आज आपने कितनी मटर की तुड़ाई की आप?
हाँ। अब कल तोड़े हैं कुंटल छब्बीस किलो कल।
तो एक कुंतल 26 किलो की मटर आपने मार्केट में बेची, तो इस समय किलो के हिसाब से क्या रेट मिल रहा?
हाँ। हाँ एक कुंटल पचास किलो पचास रुपया।
पचास रुपया, यानी पाँच हजार रुपये की मटर, पाँच हजार रुपये कुंतल इस समय चल रही है।
पचास रुपया कुंटल हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आज है मार्च बाईस दो हजार तेईस।
हाँ। पाँच पाँच हज़ार के मतलब थोक रेट है मंडी के रे और शहर में फुटकर में है लमसम में सत्तर अस्सी।
हाँ, सत्तर अस्सी। तो आपको तो थोक का मिला होगा, तो आपका पाँच हजार रुपये।
हाँ। हाँ थोक का।
अगर यही एक कुंतल हमको उधर बेचनी पड़ती जब सारी मटर आ रही होती तब क्या, क्या रेट मिल रहा होगा?
तो रेट वह पंद्रह सौ की दो हज़ार
तो यानी इस समय आपको कम से कम तीन गुना ज़्यादा रेट मिल रहा है।
ठीक। वो फ़सल में तो इस टाइम पर कम निकल रही है लेकिन रेट अच्छी है तो मतलब दाम वो वो ज़्यादा लगता है कम लगता है दाम उतना ही मिलता है।
हाँ, लागत कम लग रही है इस समय, पैसा आपको ज़्यादा मिल रहा है, क्योंकि कम समय में ही ज़्यादा पैसा पा जाएंगे, उसमें लागत ज़्यादा लग जाती तो कम पैसा पाते।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ।
अच्छा, तो ये अभी तो आपकी देखिए कच्ची भी है, तो ये अब तक कितनी बार तोड़ते रहोगे?
एक बार और टूटे है बस ये पछाई वैरायटी एक बार टूट चुका है कल।
एक बार। तो तो ये तीन बीघा खेत है आपका, तो अभी एक कुंतल आप तोड़ चुके हो, तो अभी कितने कुंतल और हो जाएगी?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। ये लमसम में चार कुंटल में पहुँची है हाँ।
चार कुंतल। तो चार कुंतल का मतलब ये माने तो अभी रेट बढ़ता जाएगा, तो पच्चीस हजार के आसपास हो सकता है, हैं?
हाँ बढ़ता जाएगा। हाँ हाँ हाँ।
तो तीन महीने में आप समझिए कि पच्चीस हजार, और यही हमें लगता है उधर दो एकड़ भी लगाते तो इतना रेट ठीक नहीं मिलता।
हम्म। नहीं नहीं वो रेट नहीं मिलती। अब ये गन्ना तो हमका बोना ही बोना।
तो गन्ना हाँ बोना ही बोना सही है।
अब ये वो फ़सल निकसी आई है तो ये है पैसा का लागत लगाएँगे गन्ना अच्छा होगा।
गन्ना अच्छा होगा राइट। देखिए सह फ़सल का यही एक फ़ायदा है कि जो हमको सह फ़सल से मिल गया गन्ना हमारा जम चुका है गन्ना अच्छा जमा है चाहे अकेले बोते तो घास उग रही होती इसमें।
हम्म, हाँ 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 हाँ।
अब आपका पच्चीस हज़ार का फ़ायदा तीन बीघे में हो जाएगा तो वो वो वाली लागत लगा दें गन्ना और अच्छा हो जाएगा।
हम्म, अच्छा हो जाएगा हाँ।
तो क्या कुछ और इरादा नहीं है इसमें एक बार और ले लें कोई सह फ़सल?
इसमें अब अब नहीं फिर गन्ना खराब हो जाएगा।
अच्छा आप मैंने देखा कि आप उसकी सब्ज़ी करते हैं फूल गोभी की देखिए उधर लगी हुई है इनके यहाँ पत्ता गोभी की और परवल भी आप लगाते हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ परवर लगाए।
तो अब ये परवल कब लगाएँगे?
यह यह अप्रैल में लगी है।
हम्म, देखिए ये ये जो है ब्रह्मादीन जी ये परवल भी लगाते हैं मिर्च भी लगाते हैं और और क्या लगाते हो?
परवर है मिर्च है बैंगन है हाँ, धनिया है मूली है।
बैंगन है। तो अच्छा धनिया है मूली है।
हाँ।
तो ये गन्ने में बहुत सारी लगा देते हो?
गन्ना में अब मूली आपको दिखाते हैं अभी जमी खड़ी।
अच्छा इस समय तो मूली बहुत अच्छी बिकेगी अब।
गन्ना में जमी खड़ी।
गन्ने में लगा दिया मूली?
हाँ।
देखिए गन्ने में इन्होंने मूली लगा दिया अभी। इसीलिए मैं ऐसे कृषकों से आपको बात कराता हूँ कि जो बिल्कुल तकनीकी खेती करते हैं। तो परवल कब लगाएँगे बंधु?
ये ये महीना को चल रहा है नवरात्रि वाला।
ये देखिए मटर तोड़ रहे हैं यहाँ बच्चियाँ देखिए मटर तोड़ रही हैं। दिखाओ भाई मटर। ये और ये मटर की तुड़ाई हो रही है ये लेट मटर है। और ब्रह्मादीन जी कह रहे हैं कि इस समय पाँच हज़ार रुपये थोक के भाव जा रही है कुंतल में दो बार इसकी तुड़ाई कर लेंगे। तीन बीघे में ये पच्चीस हज़ार अभी तीन महीने में ही आ, पा जाएँगे। क्यों ब्रह्मादीन जी?
हाँ जी सर ये गन्ना में डबल फ़सल है इसी पैसा से कोरा जिन लेना है बाकी दवा लेना है और खाद लेना है ये सब इसी से हो जाएगा।
हाँ जी जी जी। तो देखिए इनको हाँ। अब ये बसंतकालीन गन्ना लगाया बसंतकालीन गन्ने के साथ इन्होंने मटर लगा दी। अमूमन जो है शरदकालीन गन्ने के साथ मटर लगाई जाती है। तो बसंतकालीन गन्ने के साथ मटर और फली बढ़िया निकल रही देखो तोड़ रहे हैं और कह रहे चार कुंतल इसमें हो जाएगा। और करीब करीब ये कह रहे हैं कि पाँच सवा पाँच हज़ार रुपये में बिक जाएगी तो पच्चीस हज़ार हो जाएगा। और ब्रह्मादीन का ये देखिए दूसरा खेत इसमें पेड़ी है क्या ये?
पेड़ी नहीं बोआरू बोया है इस यहाँ गन्ना है यहाँ है।
हाँ। अच्छा ये देखिए अब ये बता रहे हैं एक नई टेक्निक।
और ये जो मूली है इसमें गन्ना नहीं है।
तो ये बवारी है तो आपने गन्ना इधर लगाया है यहाँ और ये मूली मेड़ पे लगा दी।
हाँ। हम्म। हाँ मैडम साथ हम बाँध दिए ये तो बांधनी ही बांधनी पड़ती।
जी जी।
और इसमें गन्ना नहीं है गन्ना यह एक दो तीन चार ये पुरानी मोड़ ही हरियाणी गुरुजी हैं।
तो यहाँ पे तो पेड़ी लग रहा है ये। अच्छा गुड़ जाएँगे।
हाँ।
तो इसमें पौधा बोया है उन्होंने मेड़ पे मूली लगा दी है। तो ये मूली कब निकलने लगेगी?
अप्रैल वाले से हैं।
अप्रैल में। तो मूली का रेट तो अप्रैल में बहुत अच्छा मिलेगा।
हम्म। हाँ हाँ तो महँगा बिकेगा। बीस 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 रुपया तीस रुपये रेट मिल जी है।
विगत वर्षों क्या अनुभव रहा? बीस रुपए किलो।
हाँ।
तो देखिए बीस रुपए तीस रुपए किलो तो ये कितना है जिसमें मूली लगाई है आपने गन्ने के साथ में?
ये ढाई बीघा है सर।
ढाई बीघा। तो इसमें कितनी मूली निकल आएगी?
तो अनुमान लगा लो कि एक बाट पर यहाँ लमसम यहाँ एक कुंटल तो हो जाए हाँ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस बारह तेरह बाटी हैं।
एक कुंतल बाटे कितनी है? ज़्यादा है भाई।
नहीं उधर नहीं है दो बाटी खाली है।
अच्छा तो तेरह कुंतल निकल आएगा और ये एक महीने में निकलने लगेगी तेरह दूनी छब्बीस तब छब्बीस हज़ार की मूली हो जाएगी।
तेरह बाटी है तेरह बाटन में है। हाँ हाँ।
और वो मटर जब आधे में मटर बोआ है वो निकला है उसमें लागत उतने ही इधर निकलती है।
यानी उसमें पच्चीस हज़ार निकल आएगा बसंतकालीन गन्ने के साथ मटर और मूली लगा दिया है, करीब तेरह चौदह कुंतल मूली होगी, करीब पच्चीस छब्बीस हज़ार की ये हो जाएगी।
हाँ तो मूली अगर।
तो बसंतकालीन गन्ने के साथ क्या क्या फ़सलें ली जा सकती हैं, यही मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ।